हलो दोस्तो नमस्कार एसम किसी चैनल में मैं आप सिबलों का दिल से बहुत-बहुत सवगत करता हूँ सो रोस्तो इस वीडिये में हम लोग बात करने वाले येस आज की दिन एक स्टॉक ज़्यादा फोकस में आपे रहने वाला था और आगे आपने क्या यहाँ पर करना चाहिए बहुत से लों की कमेंट्स भी आते हैं कि क्या हम लोग ये शेर को बाय करें सेल करें ठीक है तो सारी जो आपके डाउट से वह यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे तो चलिए बात यहाँ पर होने वाली है दोस्तो तो रिलाइंस सबी लोग को पता है येस जियो फाइनेंशल सर्विसेस की सो फॉर्मेलिटी की साथ अगर बात करें तो आपको पता ही है इसका प्राइस डिसकावर हुआ था 261.85 है और आज के दिन के अगर हम लोग बात करें तो ये लिस्ट यहाँ पर होने जा रहा था लिस्टिंग की ब सब्सक्राइस फाइस आहीं स्टॉक यह पर जा सकता है करके बड़ अगर हम लोग हकीकत की बात करें हकीकत मतलब जो मार्केट में हुआ हो उसकी अगर में बात करें तो कैसा परफोरमस रहा तो उसके उपर पहले हम लोग यह आप देख लेते हैं तो ओपन कितने पर उपफ अब जो price discovery हो थी 261.85 है, open हुआ आप यहापे देख सकते हैं, BSC के हिसाब से में बात करो, BSC NSE आपको बता है, थोड़ा सा 19-20 रहता है price, तो 265 पे open होते वे देखने को आपे मिला, मतलब कोई दमदार opening नहीं थी, ठीक है, GMP के हिसाब से expectation था कि बहुत धूम धड़ाके कि सा बाते वे देखने को मिला, ठीक है, मतलब हम लोग यहापे कह सकते हैं, फिर भी मोटा मोटी कितना भागा होगा, hardly चलो 20 रुपया rounded पकड़ लेते हैं, ठीक है, 17-18, ऐसा ही कुछ हम लोग को भागते वे देखने को मिला, and then अगर हम लोग लोग लेवल की बात करें, तो 251.75 यह सबसे lowest level देखने को मिला, obviously, आप सभी लोग को पताई है कि stock में हम लोग को बाद में lower circuit लगते वे देखने को मिला, कितना? 5% का हम लोग को यहापे फिलाल तो circuit देखने को मिला है, दोनों साइड पर नीचे, तो circuit पर ही हम लोग को close होते वे देखने को आपे मिला है, तो अगर हम लोग आप यह आगे बढ़ लेते हैं, कि कंपनी का market cap अभी कितना है, यहापे देखने को मिला है, फुल market cap की बात करे तो, तो आप यहापे देख सकते हो, चलो, rounded ही पकड़ लेते, 1,60,000 करोड, ठीक है, तो यह market cap देखने को मिला है, जो शुरुआत से price discovery की हिसाब से था, 1,66 था, अभी नीचे देखने को मिल रहा है, तो obviously, market cap आपको बताएगे, जो भी share price रहेगा, into number of shares, उस हिसाब से हम लोग को देखने को मिल जाते है, तो लो, MPPS अगर नीचे आएगा, मतलब share price नीचे आएगा, तो market cap भी नीचे जाता है, अगर share price बढ़ गया, तो market cap यह तो एगदम basic सी बात है, face value की बात करें, तो 10 का face value देखने का आपे मिल रहा है, थोड़ा सा आगे अगर हम लोग जाएंगे, तो category listed में है, group and settlement type की बात करें तो yes, t slash t plus one, मतलब हम कह सकते हैं दोस्तों, यह trade to trade में हम लोग को देखने को मिल रहा है, मतलब अगर आप इस share को खरीते हो, तो पूरा आपको पैसा यहापे देना पड़ेगा, कोई intraday नहीं, यहापे आपको लोग को deliveries उटा दें पड़ेंगे, यह सारी चीज़े हम लोग को देखने पर रहा है, यह तो हो गए basic सी बात, तो अगर हम लोग बात करें सबसे पहले, क्या समझ में आ गया कि yes, जो expectation था, ठीक है, कि अच्छा धूम घड़ागे के सार लिस्टिंग होगा, lower level पे भी अगर हो जाएगा, तो भी मतलब देखा गया, तो इतना कोई expect नहीं किया, तो चलो lower circuit ही आपे लग जाएगा, तो यह चीज़े फिलाल तो हम लोग को geofinancial services में देखने को आपे मिल अगर हम लोग बात करें, NSE पे भी आप देख सकते हैं, थोड़ा सा प्राइज उपर नीचे देखने को आपी मिल जाता है, and lower circuit मतलब क्या basically, yes, जिनके पास भी यह शेरते हो, विक्वाली के लिए हम लोग को जादा आते वे देखने को मिले, तो order book की भी अगर हम लोग बात लाइन में हम लोग को कोई भी देखने को आपे नहीं मिल रहा था, इसी को lower circuit बोलते है, and upper circuit आपको पता है, कि यही number यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, and यहाँ पर कोई नहीं होगा, ठीक है, बेसिक बेसिक चीज़ है, हम सभी लोगों को पकड़ कर आगे चलते हैं, जो share market में अभी-अभी आया है, उसको भी यह चीज़े समझ में आपे आनी चाहिए, so अभी तक कि जो भी कहानी थी, geo financial services की, वो मिने आप लोगों के सामने रख दी है, ठीक है, and हम इतना कह सकते हैं, कि जो शुरुआत हुई है, geo financial services की, इतनी कुछ खास नहीं है, आप ऐसा भी ब बात करू, तो budget finance में तो मन बना करी चल रहा था, कि अगर इसका कुछ mood bid खराब हो गया, तो मस्त यहापे 2x के सबसे quantity add कर लूगा, अगर कुछ major गिरावट हुई तो ऐसा तो कुछ होते वे देखने को मिलें, नहीं, in fact, यहापे पहुन ही 3% की अच्छी कासी तेज़ी तो yes, PTM के पेट में थोड़ा सा दर्द यहापे होते वे देखने को मिल रही है, यह भी सभी इनी के विरादरी के हम लोगो competitor, मतलब players देखने को आपे मिल रहे है, ठीक है, एक दूसरे को पचाडने के लिए अभी काम करते वे देखने को आपे मिलने वाले हैं, and similar way अगर हम हम लोग बात करें, तो obviously हम लोग इनकी बात करतें, बट AMC stock भी हमारे radar के पर रहने चाहे, क्योंकि ultimately देखा गया, BlackRock के साथ इन्होंने आपे deal की है, तो mutual fund industry में वो तो आज ने, तो कल इंटर ही कर लेंगे, बस official announcement आना बाकी है, तो इस चीज़ के चलते, AMC की वे अगर हम ल related, मतलब other than banking, उसमें हम लोग यह company काम करते हुए देखने को आपे मिल रही है, then अगर हम लोग यहापे बात करें, यह अभी तक जो भी चीज़े थी, यह तो just पढ़ने वाली बात थी, कि आज के दिन क्या हुआ, वही मिने आप लोग को आपे बोल दिया, what next, अभी बहुत स साथ-साथ बाकी index में भी है, तो obviously वो निकाला जाएगा, आप सभी लोग को पताए है, इंडेक्स से, तो mutual funds के हम लोग को selling होते वे देखने को मिलेंगे, 145 million shares इसके चलते हम लोग को बेचते वे देखने को मिलेंगे, यह कल के दिन में already आप लोग को बताए था, लगबग 38 नदर 800 करोड के आसपास, हम लोग को passive mutual funds के और से, शायद से selling देखने को आपे मिल सकते है, अगर हम लोग इसके date की बात करें, ठीक है, तो date बताया जा रहा है कि might be, 24 August से हम यहापे कह सकते है, कि शायद से हम लोग को यह सारी चीज़े exclusion happen होते वे देखने को आपे मिल सकते ह जो calculation है, यह नुआमा में यहापे करके बताया हुआ है, अभी इसमें भी एक ट्विस्ट है, बट मैं पहले disclaimer देना चाओंगा, ट्विस्ट मतलब क्या है, इसको थोड़ा सा पढ़ लेना अभी इतना हर एक theory इतना याद नहीं रहता है, बट जबी भी अभी तक मतलब जितन जो mutual fund वाले रहते, वो exclusion के बाद, यहापे exit करने के बात यहापे होते वे देखने को आपे मिल सकती है, बट जबी भी मैंने देखा कि इसके लिए ट्रेड होना बहुत important है, मतलब आज की दिन के अगर हम लोग बात कर तो वैसे तो circuit मे ही चीज़े होते वे देखने को आपे म हैंने का कि चेक कर ले ना कि ऐसा ही एक करके, बट एक बात तो पक्की है, क्या पक्की है, कि आज नहीं तो कल, नहीं तो परसो, नहीं तो नरसो, इसको तो यहापे exclusion, मतलब इंडेक्स से तो बाहर यहापे निकाल नहीं पड़ेगा, और इंडेक्स से बाहर जाएगा, तो ETF मतलब यह तो टाइमिंग का खेले, अगर 24 को नहीं तो 25, 25 को नहीं तो 26, नहीं तो next, नहीं तो next, नहीं तो next, वो तो, बट होते वे देखने को मिलेगा, यह पॉइंट भी हम लोगों को पता है, होना चाहिए, तो एक बेसिक सा पॉइंट है, इसको नोट करके चल देना, द लगा सकते हो, एंट AGM कम है, तो 28 August को AGM में relance की, एंट AGM की बात कर, 46 AGM है, एंट हम लोग यह पर कह सकते है, बोला जा रहा है, अभी तक की जो information है, दुपर को दो बज़े हम लोग को देखने को मिलेगा, थ्रू video conferencing भी सारी चीज़े हम लोग यह पर कर सकते है, तो बतान एक बहुत ही important golden point यहापे रहने वाला है, जो geofinancial services को as a बहुत ही serious तरीके से दिखते है, कि इसमें invest करके long term क्या रहना चाहिए, तो उनके लिए यह वाला जो date है, 28 August, यह बहुत important रहेगा, ठीके वो पहले वाला जो था mutual fund वाला, वो तो हमारे control में नहीं है, वो आगे सवाल यहापे पूछा जता है, थोड़ा सा बुरा मत मानना दोस्तों, बट मैं थोड़ा आपको पता ही है, मैं direct बोलना पसंद कर देता हूँ, कुछ लोगों को बुरा लगता है comment section में, तो चाहे तो अपनी प्रतिकिया यहापे व्यक्त कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात न देखें दोस्तों ऐसा random buying नहीं करना होता है, मैंने बहुत बार बोल चुका हूँ आपको, कि ऐसा ही news channel पे कोई ख़बर यहापे चल रही है, ठीक है अभी यही चीज़ हम लोगों को ITC के hotel के वग लिस्टिंग के वग भी देखने को मलेगी, सर क्या खरीदे, खरीदे, अरे होता है, मैं हमेशा आप लोगों को बोलता हूँ कि कभी आपको मिलूंगा और आपको पूछूंगा, कि बहुत बताओ आपके portfolio में ABCD जितने भी शेर है, आपने क्यों खरीदे, उसके पीछे का reason बताओ, वो profit loss बात की बात है, reason proper होना चाहिए, reason क्या है, बस ऐसे listing कुछ तो ही मचाई थी, वैसे ये तबाई मचाई सकती है, देकि ये reason एक बहुत valid reason हुआ, कि किसी ने तो कुछ तो बोला, ठीके, कुछ लोग ऐसा भी बोल सकते कि मुझे management बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि इनका management, अगर देखा गया न, जियो financial services, ये जो company है, इसका अभी तक बो उपर लेकर गये है, ऐसे-एसे लोगों को उन्होंने यहापे नियुक्त किया है, तो देखा गया जियो financial services में, अभी तक सबसे बड़ा अगर कोई मेरे side से point है, तो वो ये ही है, कि उनकी management की team बहुत solid है, ये एक ऐसा point है, जिसके चलते अगर कुछ हो सकता है, कुछ लोग करके info says को वापस उपर रखने की कोशिश करेगा, और इससे related demo भी हम लोगों ने देखा था, वो जो विशाल सिक का CEO बहुत कुछ drama हुआ था, आपको पताई है, तबी भी उन्होंने संभाला था, राइट, बाइबैक, शायद से बाइबैक, कुछ तो announce उन्होंने किया था, then उसी के साथ-साथ जो Security Exchange Commission में जो case देखने के मला था, विसल ब्लोर, तबी भी उन्होंने case को अच्छी तरह किसा handle किया था, मतलब ऐसा आपका reason clear होना चाहिए दोस्तो, यह theory आप लोगों को सुनके bore लग रहा होगा, बट यही चीज़े काम करती है, हम क्यों खरीद रहें, बस ऐसा ही अभी आज कुछ तो list हो रहा है, तो खरीद लेते हैं, यह कोई reason नहीं हो है दोस्तो, अगर आपको खरीद नहीं है, ठीक है, तो मुझे ऐसा लगता है सबसे important चीज़ होती है दोस्तो, company की earning, company earning क्या करीगी, company growth क्या करीगी, यह तो दिखना चाहिए, अभी तो company just market में list हुआ है, ठीक है, हाँ, उसका performance ज़रूर रहेगा, बड़ अगर आपको जाना ही है as a long term investor, recommendation नहीं वो आपका मर्ज है, पैसा आपका addition आपका है, तो sensible point यह रहेगा, कि आप company के number देखो, उसके बाद आराम से enter कर लेना, सिर्फ price या पर आज 240 है, कितना था 200 था चलती रहेंगी, आप disturb होते रहोगे, अगर आप random buying करोगे तो, उपर जाएगा, तो random buying के चलती खुश हो जाओगे, नीचा आएगा तो बोलेगे, और काश पहले बेच लिया होता, तो कुछ तो profit बन जाता, फिर वापस उपर जाओगे, hold करोगे, और उपर जाएगा, तो random करना, अगर आप उस company से कुछ चाते हो, मतलब आपका target का है उस company से, कि इतना इतना वो बड़ा बन सकती है, उस हिसाब से आपने चीजों को mark करके निवेश करना होता है, और मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपको sensible decision लेना है, तो अभी company list हो चुके है, आने वाले quarter के numbers देख कर रहे हैं, और भी बहुत सारे clear आ रहे है, mutual funds की बात करें तो, दैन अगर देखा कि तो insurance sector के लिए उन्होंने license प्राप्त करने के लिए आपे उन्होंने application यह आपे दिया है, तो अभी तक हम लोगों ने यह आपे देखना है कि company का performance कैसे रह रहा है, तो एक-एक चीज को य होगे नीचा आएगा तो बोलेंगे कि आरे का पे फस गया में, ठीके तो आपका reason अब दम clear cut यहापे होना चाहिए, अगर आप मुझे पूछो कि sir क्या आप खरीदोगे, देखे पहल तो में disclaimer देदू, yes, relance यह share, relance industry की में बात कराओ, यह share मेरे पास है, कोई आज का share ने बहुत पूराने समय से है, तीन डिजेट परसंटेज में मेरे returns है, मतलब आप समझ सकते हो कि, पाच-पास साल में आप double करने के हिसाब से, मैं इसको यहापे लेकर चलता हूँ, उस हिसाब से मुझे भी यहापे free के share से मिले हुए, that's it में उसको ही hold करना पसंद करूँगा, अगर मुझे additionally add यहापे करना है, तो company का मैं performance देखूंगा, और आराम से उसके बाद चाय में 500 बे भी खरीदू, बट मैं performance देखके खरूंगा, ऐसा नहीं बस मुझे उठा कर कोई भी stock खरीद लिया कर गे, और वैसे भी देखा कि, तो finance के बाखी company बाजार में ही available, उनके प पॉंट्स दे, न्यूस के साथ मैंने cover यहापे कर लिए, वीडियो helpful लगा होगा, तो चाहो तो इसको like and share भी कर सकते हो, डिमेट आकांट अकर आपने अभी तक उपन नहीं किया, तो link नीचे description में, 25 वीडियो की लिष्ट आपको बिलकुल free of cash मिल जाएगी, आपका नाम, बार के अंदर-अंदर सारे lectures मेरे साथ से free of cash प्रवाड करती जाएगे, तक आप share भादर को आसान बाशा से सीख सको, so that's it, we will be meeting Rx Studio, तब तक के लिए, bye-bye.